Hello friends, welcome to gardening with Hitesh. आज मैं आपसे इस वीडियो में अपने garden के कुछ जो भी Fancy planters हैं, रेजिन के बेसिकली छोटे छोटे, वो शेयर करने वाला हूँ। तो सबसे पहले जो ये प्लांटर मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये एक बनी प्लांटर है जिसने एक कार्ट पकड़ी हुई है और काफ़ी मतलब कि अच्छी क्वालिटी का है ये। इसमें मैंने एक ये वेरीगेटेड कलांचो लगाया था जो कि गर्मी के कारण थोड़ा ख़राब हो रहा है और इसमें ये वाली जो बेल होती है ना, एक वाइन होती है, ये अपने आप ग्रो हो गई है सीड से। तो ये इसका जो प्राइस था आई थिंक थ्री हंड्रेड के अराउंड ही था, इतना ही रहा होगा। लेकिन लुक वाइज एंड क्वालिटी इसकी काफ़ी अच्छी है और साइज़ भी ठीक है। ये planters थोड़े ऐसे ही आते हैं, महंगे आते हैं, लेकिन देखने में काफ़ी खूबसूरत लगते हैं। और एक मेरे पास ये है, ये छोटा सा है, ऊपर इसके आउल बना हुआ है, आउल बैठा हुआ है और नीचे इसमें ये स्क्विरल है और ट्री का एक स्टेम सा है, तो काफ़ी नेचुरल सा लुक देता है। और इसमें जो है पहले कुछ सकुलेंट लगाया था मैंने, वो ख़राब हो गया, तो अभी कुछ दिन पहले ही मैंने ये नए सकुलेंट्स के जो है बेबी प्लांट्स इसमें लगाए हुए हैं। छोटी सी स्पेस होती है इनमें, तो सकुलेंट कैक्टस ही इन planters में अच्छे चलते हैं। और ये मेरे पास सेंटा प्लांटर है, इसकी बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। इसमें मैंने ये एलो का छोटा सा पप मुझे मिला था तो वो लगाया था, तो काफ़ी अच्छा ग्रो कर रहा है। देखो इसके पीछे ऐसे बकेट टाइप सी बनी हुई है और आगे वेलकम लिखा हुआ है, तो काफ़ी प्यारा लगता है ये भी देखने में, क्यूट सा छोटा सा। और नेक्स्ट है ये, ये तो मुझे बर्थडे गिफ्ट मिला था, बन्नी प्लांटर, इसने भी कार्ट पकड़ी हुई है आगे, देखिए सीडम अडोल्फी मैंने इसमें लगाया हुआ है। गर्मी के कारण ना थोड़े ऐसे ख़राब से हो रहे हैं सकुलेंट्स, तो ज़्यादा इन देखने में इतने अच्छे नहीं लग रहे हैं, लेकिन planters के कारण थोड़े सुंदर लगते हैं। इनमें ऐसे प्लांट्स लगे हुए छोटे-छोटे सकुलेंट्स कैक्टस, इसकी क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी है। और ये मैंने लगाया था, बन, मतलब कि मंगाया था, तो ये तो बहुत ही नेचुरल सा लगता है, काफ़ी अच्छा है और हैवी है। जब मैंने ये मंगाया था तो मैंने तब भी सोच लिया था कि इसके साथ का मैं एक और मंगाऊंगा, इतना मुझे पसंद आया था, लेकिन फिर रह गया मैं इसे मंगाने से क्योंकि इसकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। छोटा सा एक एलोवेरा का प्लांट मैंने इसमें लगाया था, ये वेरीगेटेड, तो देखिए इसमें छोटी सी स्पेस में कितना अच्छा ये ग्रो हो रहा है, हेल्दी। और इसे ना आप एज अ पेन होल्डर भी यूज़ कर सकते हो, पेन स्टैंड।
देखो, बिल्कुल नेचुरल सा एक लुक आता है, ट्री की जैसे स्टम होता है वैसा है ये। तो इसमें छेद भी ऐसे आप हैंग भी कर सकते हो। मैंने तो ऐसे ही स्टैंड पे रखा हुआ है इसे। और ये वाला स्क्विरल वाला है, दो स्क्विरल इसमें बैठी हुई हैं। इसमें मैंने एक हवर्थिया का बेबी प्लांट सेपरेट करके लगाया था। एक्चुअली जब मैंने इसे देखा था तो कुछ मतलब कि ज़्यादा सेटिस्फेक्शन नहीं हुई मुझे इसे परचेज़ करके। मैंने कुछ और सोच के इसे लिया था, लेकिन थोड़ी स्पेस भी इसमें कम है, लेकिन और रियल में देखने में इतना ज़्यादा मुझे पसंद भी नहीं आया। तो चलो ठीक है, जो चीज़ आ गई ठीक है। थोड़ा कॉस्टली भी मिल गया था मुझे ये। और ये पेंगुइन वाला है, ये काफ़ी अच्छा है, ये काफ़ी लाइट वेट है और देखने में मार्बल जैसा इसका लुक लगता है, काफ़ी सुंदर है। पेंगुइन इसमें दो बने हुए हैं। होर्निया की मैंने इसमें दो तीन वैरायटीज़ लगाई हुई हैं, ठीक चल रही हैं इसमें। और ज़्यादा डीप भी नहीं है, स्पेस बहुत इसमें कम है। देखने में हैवी लगता है लेकिन बहुत ही ज़्यादा हल्का है ये। मटेरियल काफ़ी इसका अच्छा है, जैसे फाइबर टाइप होता है। और ये वाला भी शायद मुझे बर्थडे गिफ्ट में ही दिया था फैमिली ने, स्पैरो प्लांटर, बर्ड प्लांटर, ये भी काफ़ी अच्छा है, क्वालिटी इसकी बहुत अच्छी है और देखने में भी मुझे बहुत प्यारा लगता है। कलरफुल सा है ना, येलो, वाइट, ब्लू, ब्लैक, काफ़ी कलर्स हैं इसमें और हैवी भी है ये। और इसमें मैंने सिंगोनियम की कटिंग लगाई थी सेपरेट करके, और ठंड में बिल्कुल एक पत्ता इसमें रह गया था। अब समर्स में इसमें अच्छी ग्रोथ हो रही है और काफ़ी प्यारा लगता है ये भी देखने में। और स्पेस भी आप देख सकते हो, कुछ ज़्यादा स्पेस भी नहीं है, लेकिन फिर भी इसमें जो सिंगोनियम का प्लांट है ये काफ़ी अच्छा हो रहा है थोड़ी सी स्पेस में। और ये सबसे बड़ा प्लांटर, काउ प्लांटर, ये आई थिंक मैंने जो है 350 या 365 ऐसे कुछ मंगाया था। इसमें मैंने कोई प्लांट अभी तक लगाया नहीं है सॉइल भर के, तो ऐसे ये सीडम का एक पॉट था तो इसमें मैंने ऐसे रखा हुआ है। अभी जल्दी मैं इसमें मिट्टी भर के प्लांट लगाऊंगा। तो बहुत ही सुंदर है और डिटेलिंग इसकी काफ़ी अच्छी है। ये जो काउ प्लांटर है ना, इसकी जो डिटेलिंग है काफ़ी अच्छी। देखो टेल भी है इसमें, देखो जैसे होती है काउ बिल्कुल वैसी बनाने की कोशिश की है। देखिए फेस भी इसका काफ़ी प्यारा है, सिंग भी लगे हुए हैं ऊपर, काफ़ी क्यूट सा मुझे ये लगा था। तो पहले थोड़ा कॉस्टली लगा, फिर मैं मंगाते मंगाते रह जाता था, लेकिन लास्ट में मैंने इसे मंगा ही लिया था क्योंकि काफ़ी प्यारा लग रहा था। और जो चीज़ फिर गार्डन में पसंद आ जाती है फिर वो उससे लिए बिना रह भी नहीं होता। तो ये मेरे सात आठ जो हैं Fancy planters हैं, सारे रेजिन के हैं।
और ये जो काउ प्लांटर है और बनी प्लांटर है, यही थोड़े कॉस्टली हैं, थ्री हंड्रेड या थ्री हंड्रेड से अबव। बाकी ये जो सारे छोटे छोटे हैं ये कोई one hundred, one fifty, one seventy five, two hundred ऐसे हैं। ये जो बन्नी वाला है एंड काउ वाला है यही कॉस्टली हैं। तो अच्छे लगते हैं garden में, एक डिफरेंट सा लुक आ जाता है, एस्थेटिक सा लुक आता है इससे garden में। जगह जगह आपने अरेंज करके रखा होता है इन्हें। बस इनमें एक बात का ध्यान रखना होता है, अगर आप ले भी रहे हो, वैसे तो धूप में रख सकते हैं, लेकिन तेज़ धूप में थोड़े मतलब उतना लंबा टाइम ये निकाल नहीं पाते। अगर आप ले रहे हो तो प्रेफर करें इन्हें बालकनी में या कंप्लीट शेड में ही रखें। इनके जो कलर हैं वो लंबे टाइम तक बने रहेंगे। धूप में कलर इनके फेंट हो जाते हैं, उड़ जाते हैं। और दूसरी बात है, इनको थोड़ा ना क्लीनिंग इनकी डिफ़िकल्ट होती है। अगर आप ले रहे हो, पैसा खर्च कर रहे हो, तो थोड़ी इनकी मेंटेनेंस का ध्यान रखना पड़ता है। ऐसे गंदे से पड़े रहते हैं, फिर देखने में इतनी अच्छी भी नहीं लगती हैं। बस यही दो बातें हैं इनमें। तो अगर आप मैनेज कर सकते हैं इन दो बातों का तो आप इन्हें आराम से ख़रीद सकते हैं और अपने garden को और भी सुंदर एक लुक दे सकते हो, क्योंकि ये देखने में काफ़ी प्यारे लगते हैं। तो यही थी मेरी आज की वीडियो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो, इस वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।